indian tv news, देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटवर्क।
पालिका प्रशासन की नाक के नीचे हो रहा अवैध तहखाने का निर्माण। प्रशासनिक अधिकारी को इस अवैध कार्य को रुकवाने के लिए चाहिए लिखित में शिकायत। Chomu bus stand Sanjay park के पास सुंदरम कलेक्शन का है मामला। शहर के मुख्य बस स्टैंड स्थित संजय पार्क के पास दिया तले अंधेरा वाली कहावत चरितार्थ होती दिखाई दे रही है। आपको बता दें कि पिछले पंद्रह दिन से एक दुकानदार ने अवैध तहखाना बनाने के लिए निर्माण कार्य चला रखा है, किंतु नगर पालिका से महज सौ मीटर की दूरी पर चल रहे इस अवैध तहखाने के निर्माण के बारे में नगर पालिका को भनक तक नहीं लग रही होगी, ये सोचने का प्रश्न ही नहीं उठता। सीधा सीधा कहा जाए तो नगर पालिका प्रशासन की इस तहखाने के निर्माण में मिलीभगत नजर आती है। आला अधिकारी ही जब शहर में ऐसे हो रहे अवैध कार्यों पर नकेल कसना बंद कर दे तो सोचनीय बात यह नजर आती है कि कहीं दुकान मालिक ने प्रशासन के आला अधिकारियों की जेब तो गर्म नहीं की है, और अगर ऐसा है तो प्रशासन इस पर कार्रवाई ना कर तहखाने का निर्माण होने के बाद शायद दुकान का फीता काटने की मंशा हो। बता दें कि पिछले पंद्रह दिन से बस स्टैंड स्थित सुंदरम कलेक्शन रेडीमेड कपड़ों की दुकान के मालिक ने पिछले पंद्रह दिन से अवैध तहखाने के निर्माण का कार्य चालू कर रखा है। हमारे संवाददाता ने जब बुधवार को नगर पालिका प्रशासनिक अधिकारी दीपा सैनी से इस अवैध निर्माण को लेकर बात करनी चाहिए तो उन्होंने बताया कि ऐसा कोई मामला हमारे संज्ञान में नहीं है। फिर उन्होंने इस शिकायत पर अमल करने के बजाय उनसे लिखित में शिकायत देने की बात कही। कुल मिलाकर अगर लिखित शिकायत ना हो तो क्या प्रशासन उस पर एक्शन लेने का अधिकार नहीं है, या लोगों के बीच उठ रही चर्चा की प्रशासन की जेब गर्म कर दी गई है, जिससे प्रशासन गलत को भी गलत बताकर कार्रवाई करने से अपने हाथ पीछे खींच रहा है। शायद भूमाफिया एक दो दिन में अपनी कार्रवाई करने के मूड में है, छत डालने के मूड में, क्योंकि कल शनिवार की वजह से छुट्टी होने वाली है और परसों रविवार हो जाएगा, और यही मौका देखकर वो छत डालने की कोशिश कर रहा है अपने तक आने पर। लेकिन प्रशासन अभी तक सोया हुआ है। ज्यादा नहीं है, कुछ भी कार्रवाई प्रशासन के द्वारा नहीं की गई है। लगता यूं है कि डी एल बी डायरेक्टर रेणु खंडेलवाल जी ने जब संवाददाता ने बात की तो उन्होंने संवाददाता को लिखित में शिकायत करने के लिए कहा। अधिशासी अधिकारी की माताजी की तबीयत खराब होने की वजह से वो अभी छुट्टियों पर चल रही हैं। Bureau report, Indian T V news.
Indian T V news, देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटवर्क।